हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अलजेब्रा टॉपिक के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें बोला गया x plus one by x जो है वो हमें थ्री दे रखा है, ठीक है। तो हमें इस पूरे की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो अगर हमें इस टाइप का क्वेश्चन दिया हो तो हम इसको किस तरीके से करेंगे, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमें देखा है x cube plus one by x है और नीचे है x square minus x plus one है। हम ऊपर वाली टर्म्स को और नीचे वाली टर्म्स को दोनों को x से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। इसको भी x से डिवाइड कर देते हैं और इसको भी x से डिवाइड कर देते हैं। तो हमारे पास क्या बचेगा, ये बचेगा x cube by x, अगर इसको लिखेंगे तो इस तरीके से आएगा, plus one by x already है तो ये हमारा x square हो जाएगा। अब नीचे हमारे पास बचा x square by x minus x by x plus one, ये हो गया। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे, इसको कैंसिल करेंगे तो ये टू हो जाएगा, ठीक है। तो ऊपर वाली टर्म हमारे पास आ गई x square plus one by x square हो गया, और डिनोमिनेटर वाली टर्म हमारे पास है, इससे कैंसिल करेंगे तो ये एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स से एक्स करा तो वन आ गया, और यहाँ पर भी हमारा एक्स से डिवाइड होगा, ठीक है। तीनों टर्म ही एक्स से डिवाइड होंगी तो प्लस वन बाय एक्स हो गया। तो हमारे पास ऊपर जो है x square plus one by x square है, और नीचे हमारे पास अगर मैं इसको कंबाइन करके लिखूं तो हमारे पास ये हो जाएगा, ऊपर हमारे पास है x square plus one by x square और डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारे पास x plus one by x और माइनस वन, ठीक है। तो x plus one by x की वैल्यू तो हमें क्वेश्चन में दे रखी है। अब x square plus one by x square की वैल्यू निकाल लेते हैं, x square plus one by x square. तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास x plus one by x है, ठीक है, सबसे पहले इसका स्क्वायर कर देंगे, तो मतलब तीन का स्क्वायर कर दिया और माइनस कर देंगे टू, तो ये हो जाएगा नौ माइनस दो सात आ गया। तो इस पूरे की वैल्यू हमारे पास सात है, तो हमारे पास ये जो आएगा वो क्या हो जाएगा, नीचे कर लेते हैं, इसकी वैल्यू तो सेवन आ गई है, divided by x plus one by x हमारे पास थ्री था और प्लस माइनस का वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा सात बटे दो, तो सेवन बाय टू इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, अब इसमें दे रखा है x plus one by x हमें दे रखा है थ्री, हमें निकालना है x की power five plus one by x की पावर फाइव। तो हमें इस पूरे की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम x square plus one by x square निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये हमारे पास है x plus one by X is equal to three, इसको अगर मैं ए मानूँ तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस टू, तो ए हमारा थ्री है तो थ्री का square nine minus two is equal to आ गया सेवन, ठीक है। और अगला निकालेंगे हम x cube plus one by x cube, इसका फॉर्मूला हो जाएगा a cube minus three a, तो ये हो जाएगा तीन का क्यूब करेंगे, तीन का क्यूब करेंगे माइनस थ्री इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा सत्ताईस माइनस नौ, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास अठारह, ठीक है। तो x cube plus one by x cube की वैल्यू आ गई हमारे पास अठारह, ठीक है, ये हो गई। अब हमें करना क्या है, हमें निकालना है x की power five plus one by x की पावर फाइव, ठीक है। तो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करके लिखूँ, वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, x plus one by x square into करूँ अगर मैं x cube plus one by x cube से, तो ये तो एटीन इंटू सेवन हो गया, ठीक है। अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूँ, पहले इस वाले को एक्स क्यूब से करें तो एक्स की पावर फाइव हो जाएगा, प्लस अब इसको अगर मैं इससे मल्टीप्लाई करूँ तो ये हो जाएगा वन बाय एक्स हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर से यहाँ कैंसिल हो जाएगा, नीचे एक्स बचेगा। अब सेम प्लस इस वाली टर्म को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारा एक्स आएगा, प्लस इसको अगर हम इस वाली टर्म से करेंगे तो वन बाय एक्स की पावर फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, आठ सत्ते छप्पन और पाँच सात और पाँच, सात और पाँच हो जाएगा हमारे पास बारह, ठीक है। ये हो गया एक सौ छब्बीस हो गया। अब देखिए यहाँ पर x की पावर फाइव वाली टर्म भी है और x plus x plus one by x वाली टर्म भी है, तो इसको सेपरेट करके लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास x की power five plus one by x की पावर फाइव और आगे यहाँ पर x plus one by x is equal to one twenty six. अब इसकी वैल्यू हमें दे रखी है थ्री है, तो x five plus one by x five is equal to हो जाएगा एक सौ छब्बीस माइनस तीन, तो ये वैल्यू आ गई एक सौ तेईस। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास है। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है, इसमें बोला है x की वैल्यू हमें दे रखी है seven minus four under root three, हमें root x plus one by root x की वैल्यू बतानी है क्या होगी, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमारे पास root x plus one by root x की वैल्यू हमें निकालनी है। अगर मैं इसको अगर लिखना चाहूँ तो इस तरीके से लिख सकते हैं, root x plus one by root x, ठीक है। अब अगर मैं इसका स्क्वायर रूट करूँ तो इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा, ये जाएगा रूट एक्स का square plus one by root x का square plus two under root x into one by root x. Root x से रूट एक्स कैंसिल, तो ये पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद हमारे पास आएगा x plus one by x plus two, ठीक है, ये आएगी वैल्यू। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर x तो हमें दे ही रखा है, हम वन बाय एक्स निकाल लेते हैं। तो वन बाय एक्स अगर मैं निकालूंगा तो ये हो जाएगा one by seven minus four under root three. इसको रैशनलाइज किया तो सेवन ऊपर प्लस फोर रूट थ्री ऊपर, और डिवाइड भी करेंगे seven plus four under root three से। तो ऊपर तो हमारे पास आया seven plus four under root three और नीचे आ जाएगा सेवन का square minus four under root three का स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा seven plus four under root three upon में फोर्टी नाइन, और चार का स्क्वायर करेंगे सोलह, सोलह तिया अड़तालीस माइनस का फोर्टी एट। तो वन बाय एक्स की वैल्यू जो होगी वो होगी हमारे पास seven plus four under root three, ठीक है। तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं। तो x तो हमें दे रखा है seven minus four under root three और वन बाय एक्स की वैल्यू हमने निकाली है seven plus four under root three plus two, ठीक है। इससे ये कैंसिल हो गया है और ये इक्वल आ रहा हमारा root x plus one by root x के होल स्क्वायर के। तो इन सबको अगर मैं ऐड करूं तो हमारे पास क्या आएगा, root x plus one by root x का whole square is equal to sixteen आएगा, ठीक है। अब ये स्क्वायर वहाँ जाके रूट हो जाएगा तो root x plus one by root x की वैल्यू आ गई हमारे पास अंडर रूट सिक्सटीन, जो कि फोर के इक्वल होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है हमारे पास x is equal to root three plus two दे रखा है, तो हमें x cube plus one by x cube की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन बाय एक्स निकाल लेते हैं। तो one by root three plus root two, इसको रैशनलाइज करते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, जो भी डिनोमिनेटर में है उसी से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, लेकिन साइन चेंज करके। यहाँ प्लस था तो हमने माइनस ले लिया और यहाँ भी root three minus root two ले लेंगे, ठीक है। तो ऊपर तो हमारे पास आएगा root three minus root two और डिनोमिनेटर में हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू आएगी root three minus root two, ठीक है। तो वन बाय एक्स हमारा आ गया root three minus root two. आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो, बस करना क्या है, एक्स अगर हमारे पास है root three plus root two है तो हमें वन बाय एक्स निकालने के लिए बस इसका साइन चेंज कर देना है। तो root three minus root two होगा और ये कब होगा, जब इनके बीच का डिफरेंस वन आ रहा हो, ठीक है। थ्री और टू माइनस किया तो वन आ रहा है, तो डायरेक्टली हम ये आंसर लिख देंगे, ये पूरा स्टेप करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो हमारे पास वन बाय एक्स की वैल्यू भी पता लग गई है। अब देखिए एक फॉर्मूला होता है, अगर हमारे पास x plus one by x है, ए दे रखा है, तो x cube plus one by x cube का जो फॉर्मूला है डायरेक्ट वो होता है a cube minus three a, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास है ए जो है one by x plus one by x अगर मैं निकालूँ, यह root three plus root two और plus root three minus root two, root two से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो x plus one by x की वैल्यू आ गई टू रूट टू, ठीक है। तो a हमारे पास हो गया two root two, two root three, ठीक है। तो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे x cube plus one by x cube का, वो होता है ए क्यूब, तो टू अंडर रूट थ्री का cube minus three into two root three, तो दो का क्यूब करेंगे तो आठ आएगा, ठीक है। और रूट तीन का भी अगर क्यूब करेंगे, मतलब रूट तीन इंटू रूट तीन इंटू रूट तीन करेंगे तो ये तो हमारा तीन हो जाएगा, और तीन अट्ठे चौबीस, चौबीस रूट तीन माइनस छः रूट तीन, माइनस कर देंगे तो आएगा हमारे पास अठारह रूट तीन, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, हमें दे रखा है x plus one by x is equal to root three दे रखा है, हमें इस पूरे की वैल्यू निकालनी है, तो कैसे करेंगे? तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, x cube plus one by x cube निकाल लेते हैं, ठीक है। जो होता है हमारा a cube minus three a होता है। अब ए की वैल्यू यहाँ पर जो दे रखी है रूट रूट थ्री दे रखी है, ए की वैल्यू हमारे पास रूट थ्री है, तो यहाँ पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा रूट थ्री का cube minus three into root three. अब रूट थ्री का क्यूब जो होता है उसका मतलब होता है रूट थ्री का क्यूब जो होता है उसका मतलब होता है root three into root three into root three. अब दो बार रूट थ्री को करेंगे तो ये तो तीन हो जाएगा, तो थ्री रूट थ्री, तो इसका वैल्यू आ गई three root three minus three root three, ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो। तो हमारे पास x cube plus one by x cube की वैल्यू जो है वो ज़ीरो है, ठीक है। अब इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो हमारे पास आएगा x की power six plus one is equal to zero, तो x की पावर सिक्स की वैल्यू आ गई माइनस का वन, ठीक है। इसकी वैल्यू हमारे पास माइनस वन हो गई। हमें वैल्यू निकालनी है x की पावर एटीन प्लस x की पावर ट्वेल्व प्लस x की पावर सिक्स प्लस वन, ठीक है। तो अगर इसको मैं लिखूँ तो ये हो जाएगा x की पावर सिक्स का पावर थ्री प्लस x की पावर सिक्स का स्क्वायर प्लस x की पावर सिक्स प्लस वन। तो यहाँ वैल्यू रख देते हैं माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन और प्लस का वन। तो माइनस वन का क्यूब करेंगे तो माइनस वन आएगा, इसका प्लस वन आएगा, ये माइनस वन है और ये प्लस वन है, इसको कैंसिल किया तो हमारा आंसर आएगा ज़ीरो। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, अब इसको हमें सिंप्लीफाई करना है और बताना है इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अब इसमें हमारे पास है Four x minus three upon x plus four y minus three upon y plus four z minus three upon z equal to zero है। हमें one by x plus one by y plus one by z की वैल्यू बतानी है, क्या होगी। तो देखिए इसको अगर मैं सेपरेट करके लिखूँ इस पूरी टर्म्स को, ठीक है, तो क्या आएगा हमारे पास, ये आएगा four x by x minus three by x plus four y upon y minus three by y plus four z upon z minus three by z is equal to zero. तो एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, जेड से जेड कैंसिल, तो ये आएगा हमारे पास four minus three by x plus four minus three by y plus four minus three by z equal to zero. तो इन चारों को अगर हम ऐड कर दें, four plus four plus four, ये ट्वेल्व हो जाएगा। Twelve minus three by x minus three by y minus three by z equal to zero, ठीक है। तो यहाँ पर बारह को उधर ले जाएंगे तो यहाँ बचेगा माइनस कॉमन ले लिया, three by x plus three by y plus three by z is equal to minus का ट्वेल्व, माइनस से माइनस कैंसिल, ठीक है। अब यहाँ पर तीन कॉमन ले लेंगे तो ये बचेगा one by x plus one by y plus one by z is equal to twelve. तो हमारे पास जो है one by x plus one by y plus one by z की जो वैल्यू आएगी बारह बटे तीन, कैंसिल किया तो चार, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, अब इसमें बोला है कि x square minus x plus one upon में x square plus x plus one equal to दे रखा है थ्री बाई टू, तो हमें x plus one by x की वैल्यू बतानी है क्या होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर वाली टर्म्स को यहाँ को इसको x से डिवाइड कर देते हैं और नीचे वाली टर्म्स को भी x से डिवाइड कर देते हैं। तो हमारे पास आएगा x square by x minus x by x plus one by x, और डिनोमिनेटर में भी करेंगे तो x की पावर तीन बटे x plus x by x plus one by x, ठीक है। तो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आएगा x minus one plus one by x, और ये आ जाएगा हमारे पास x, ये स्क्वायर था, plus one plus one by x is equal to three by two, ठीक है। तो इसको कंबाइन करके लिखेंगे तो x plus one by x minus one, x plus one by x plus one is equal to three by two.
तो क्रॉस मल्टीप्लाई करूँ तो ये आएगा हमारे पास टू से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो two x plus one by x minus two, इसको थ्री से करेंगे तो three x plus one by x plus three. तो इसको सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये दो को इधर ले आते हैं, इस पूरे को यहाँ ले आते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का माइनस का x plus one by x is equal to five. तो x plus one by x की वैल्यू आ गई माइनस का पाँच, ऑप्शन नंबर बी। तो ये थे अलजेब्रा टॉपिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.